चलिए एपी को आगे बढ़ाते हुए इसमें हमें sum of n terms of an ap के बारे में पढ़ना है sum of n terms of an ap मतलब किसी भी ap के n terms का जितनी भी terms दी जाए n की जगां पर 10 term, 12 term, 15 term उनका sum कैसे निकालना है उसका एक direct formula है उसका direct formula हम लिख रहा हैं without उसको समझे n by 2 2a plus n minus 1 d यह जो है sum of n terms of an ap का formula है है न? और एक दूसरा formula भी है जब हमें last term दी जाए तो वो formula है direct n by 2a plus l और कभी कभी हमें l ना दिया जाएगा तो हमें जो है an दिया जाएगा an तो an को भी हम l समझेंगे question में अब इसके terminologies तो सब अपन समझते हैं an याने number of terms की बात की गई है a मतलब first term और d मतलब common difference इसी के थुरू हमारे questions solve होंगे कुछ questions direct आएंगे और कुछ questions ऐसे आएंगे जिसमें asn और an दोनों का formula एक साथ लगकर equation बनेगी जिसकी मदद से हमें terms निकालना रहेगी जो भी बोला जाये हमें तो an का भी एक बार formula recall कर लेते हैं अपन an is equal to a plus n minus 1d अब हम बढ़ते हैं questions की तरफ तो हम जो है एक तो सबसे पिले ये वाले जो questions है ये third part पूरा ये most important है इन में से questions बन सकते हैं तो इसके कुछ part कर लेते हैं अपन एक दो उसके अलावा हम करेंगे एक ये tenth वाला part 13th वाला part hopefully इससे अपने को समझ में आ जाएगा कि AP के questions को कैसे deal करना चाहिए सबसे पहले जो third question है उसका पहला question ले लेते हैं given में हमें दिया हुआ है a is equal to 5, d is equal to 3, an is equal to 50 n और sn निकालना है हमें तो सबसे पहले direct sn का formula नहीं लगेगा चूंकि an दिया हुआ है और दो चीज़ें दी हुई है इसलिए हम an का formula लगाएंगे जिससे पहले an निकलेगा उसके बाद फिर sn निकालेंगे तो हमें पता है an का formula an is equal to a plus n minus 1d और given में a है हमारे पास 5d है 3 और an है 50 5d है 3 और an की value है 50 यहां हम रख देंगे 50 is equal to 5a की value 5 plus n हमें निकालना तो n minus 1 और d की value 3 अब उसी तरीके से एक एक term को अपन इदर ले जाते हैं पहले यह 5 जो है minus का 5 हो जाएगा इदर आकर is equal to n minus 1 into 3 यह हो जाएगा 45 n minus 1 multiply 3 3 आ जाएगा नीचे 45 upon 3 is equal to n minus 1 तो यहां पर जो है 15 हो जाएगा 45 3 से 15 टाइमस में cancel हो जाएगा is equal to n minus 1 अजया झाल फैद से 15 टे झाल सवते हैं speed कर दो को जाएगा, टुछ, आप कि ले गस में ऊपनों, भार दो जहां और सवते हैं उाएगा, ठर्क्ष का तो ले म्हांम – «जन जा उताव, भार 2 रख 1 मैं का, ईन् यह dü communismes व busy 2 Beng सकह और कुछ question ले लेते हैं जैसे हम इसमें ले ले लेते हैं question number 4 A3 की value हमें दी हुई है 15 और S10 की value दी है 125 तो हमें निकालना है D और A10 की value सबसे पहले दिया हुआ है जो लिख लेते हैं A3 और S10 दिया हुआ है और हमें जो निकालना है वो D है और निकालना है A10 और A3 दिया हुआ है 15 और S10 दिया है 125 125 तो 15 125 अब हम जो है formula लगा लेंगे यहां पर सबसे पहले a3 का जो क्योंकि a3 दिया हुआ है तो a3 का formula हो जाएगा a plus 2d इससे अगर confusion है तो यह वाला formula लगा है कुछ भी नहीं a n is equal to a plus n minus 1d n की जगां पर 3 रखके देख लिजिए तो a 10 is equal to a plus 2d इससे हमारी एक equation बनी है equation number 1 बोल देते हैं अब हम s10 का formula लगा लेते हैं तो s10 का formula हो जाएगा 10 by 2 2a plus 10 minus 1d तो s10 हमें 125 दिया हुआ है is equal to यह cancel होके 5 हो जाएगा यह हो जाएगा से हम elimination method के थुरू a और d की value निकालेंगे तो पहली equation हमारे सामने a plus 2d is equal to 15 यहां से आईए और दूसरी equation है 2a plus 9d equal to 25 यहां से आईए अब हम जो है elimination method लगाने के लिए हमें coefficient से हम करने पड़ते हैं तो a के coefficient से हम करने के लिए पहली equation को 2 से multiply करेंगे अपन और दूसरी को 1 से तो पहली equation बन जाएगी आपकी 2a plus 4d is equal to 30 और second वही रहेगी क्योंकि 1 से multiply हो रहा है तो एसटीज रहेगी वह अब sign change करेंगे हम इसके 2a से 2a cancel हो जाएगा यहां पर बचेगा minus 5d और यहां पर बचेगा 5 तो यहां पर जो है अब d की value आजाएगी d की value आजाएगी 5 by minus 5 that equal to minus 1 d की value आजाएगी minus 1 अब d की value minus 1 को हम put करेंगे किसी भी equation में equation 1 में कर देते हैं equation 1 में put कर देते हैं इसको अबन equation 1 जो है हमारे पास में a plus 2d is equal to 15 a plus a plus 2 into minus 1 is equal to 15 तो a minus 2 is equal to 15 तो a की value यहां पर आ रही है 15 plus 2 a की value आ गई 17 तो a 17 है और d minus 1 है और हमें निकालना a 10 d तो निकल गया d पे ले जो निकालना था वो minus 1 आ गया अब a 10 आ जाएगा a 10 का फर्मूला होता है a plus 9d तो a याने 17 plus 9 into d की value minus 1 तो 17 minus 9 that equal to 8 a 10 की value यहां पर next question part 8 a n की value 4 दी है d 2 दिया हुआ है a n is equal to 4 d 2 s n minus 14 s n is equal to minus 14 we have to find n और a first term और n निकालना है मतलब a हमें find करना है और n find करना है तो पहले a n दियावा a n का formula लगा लेते हैं a n is equal to a plus n minus 1 d 4 is equal to a plus n minus 1 into 2 equation number 1 और simplify करके अच्छी बना लेते हैं इस equation को अपन plus 2 n minus 2 n 4 is equal to a यह 2 इदर आ जाएगा 2 को इदर ले आते हैं हमपन 4 is equal to a plus 2 n minus 2 हो गया है 4 plus 2 is equal to a plus 2 n तो 6 is equal to a plus 2 n equation number 1 यह वाली equation 1 नहीं है अब जो है sn का formula लगा कर दूसरी equation बनाते हैं तो sn is equal to होता है n by 2 a plus l क्योंकि l दिया हुआ है हमें इसलिए l वाला formula लगा है इसलिए minus 14 is equal to n by 2 यहाने n जो value निकालना है n की हमें by 2 a plus l की value है 4 l की value यहां से 4 आ गई यहां से अपन जो है multiply करते हैं 2 का 14 में तो minus 28 हो जाएगा यह is equal to n into a plus 4 यहां से हम a की value निकालकर n के form में इधर रख देते हैं तो a की value यहां से आईगी 6 minus 2n और यहां पर 6 minus 2n हम रख देते हैं 28 is equal to n 6 minus 2n plus 4 तो minus 28 is equal to n और 6 plus 4 हो जाएगे यहां पर 10 minus 2n 10 minus 2n तो minus 28 is equal to n का multiply अंदर होगा तो 2n 10n minus 2n square यहां से एक quadratic equation बनेगी quadratic equation क्या बनेगी हम यहां बना रहे हैं उसको 2n square minus 10n और minus 28 यह quadratic equal to 0 यह quadratic equation बनेगी हैं यह दोनों को मैंने side बेज़ दिया है यह पूरी equation 2 से divide हो जाएगी कोई भी equation आसान होने के लिए किसी number से अगर divide हो तो हमें कर देना चाहिए तो simple हो जाएगी equation यह n square minus 5n minus 14 is equal to 0 यहां इसको solve करेंगे अपन दो factor निकलेंगे इसमें 7 और 2 7 minus 2 हो जाएगे यहांपर minus 14 is equal to 0 n भी आ जाएगा है यहांपर n square minus 7n plus 2n minus 14 is equal to 0 तो n n minus 7 plus common 2 आ जाएगा है यहांपर n minus 7 तो एक n की value 7 आ रही है यहांपर और एक n की value आ रही है 2 minus 2 तो n की value minus में तो हो नहीं सकती तो इसको neglect कर देंगे हम तो n की value 7 को लेंगे हम क्योंकि n हमेशा एक integer होना चाहिए वो भी positive integer तो इसलिए n की value 7 लेंगे minus 2 को neglect करते हैं तो 7 आ चुकी n की value 7 अब हमें जो है a निकालना यानि first term तो यहांपर हम n की value पूट करके a निकाल लेंगे तो 6-2 इंटू n की value 7 इस इक्वल टू ए 6-14 इस इक्वल टू ए तो ए की value आ जाएगी यहांपर minus 8 तो hopefully समझ में आया होगा यह question अब next question कर लेते हैं अपन इसमें से 3 करा दिये इसमें समझ आ जाएगा कि कैसे question करते हम अब यह 10th question 10th question का एक part हम कर लेंगे second part बोला गया है कि show that a1, a2, an a1, a2, a3, a4, an तक यह एक ap बना रहा है जहांपर an की value हमें दी हुई है मतलब an की जगां पर पहले 1 रखना है फिर 2 रखना है फिर 3 रखना है फिर देखना है कि ap क्या बन रही है और also find the sum of first 15 term पहले 15 term का sum भी निकालना है अपने को तो यह जो equation दी है इस equation को आपन लिख लेते हैं जिसे हमें solve करना है तो equation है an is equal to 9 minus 5n an is equal to 9 minus 5n अब n की जगां पर अपन values रखते जाते हैं a1 is equal to 9 minus 5 into 1 9 minus 5 is equal to 4 तो a1 की value 4 आ गई अब a2 की value निकाल लो 2 रखके 9 minus 5 into 2 मतलब अपन n की जगां पर 2 रख रहे है 9 minus 10 तो minus 1 हो गया a2 यह minus 1 हो गया यसे ही a3 भी हम निकाल सकते है 9 minus 5 into 3 a3 is equal to 9 minus 15 तो 9 minus 15 होते है minus 6 अब यहां पर जो है यह ap बन रही है या नहीं बन रही है हम देख लेंगे मतलब show करना है कि ap बन रही कि नहीं पहली term हो गई है 4 दूसरी term हो गई minus 1 और तीसरी term हो गई 6 and so on यह series चलती जाएगी आगे अब ap है कि नहीं check करने के लिए हम check करेंगे कि इनका common difference same है या नहीं common difference हम निकालते हैं next term minus previous term से next term में से previous term minus करते हैं तो यहां पर आ रहा है minus का 5 इसमें से भी करके देख लेते हैं next term minus previous term अब इसको minus करेंगे अपन 6 plus 1 यह भी 5 आएगा minus का तो यह हमने proof कर दिया कि यह एक ap बना रहा है और ap बन गई है अब इसके first 15 term का sum भी निकालना है मतलब s 15 भी निकालना है इस ap का हमें तो s 15 का formula क्या हो जाएगा a plus n by 2 sorry 15 by 2 2a plus n minus 1 15 minus 1 15 minus 1 into d तो 15 by 2 2a 2 into a याने first term first term क्या है कि 4 plus n 15 minus 1 हो जाएगा 14 इंटू d की value आ रही है minus 5 इसको solve करके value निकाल सकते है 15 by 2 8 minus यह हो जाएगा आपका 70 सेवंटी एट में से माइनस सेवंटी गाए मतलब सेवंटी में से एट गाए तो बचेंगे 62 वो भी माइनस के तू वन्स आ टू थर्टीवन थर्टीवन को 15 से multiply करेंगे तो answer आएगा 5 1 3 5 से 15 5 1 3 1 से 3 4 answer आजाएगा minus 4 65 यह 15 टम का sum आगिया है next question कर लेते है last find the sum of first 15 multiples of 8 multiples of 8 means 8 के table में जो numbers आते हैं उनका अपने को sum निकालना है तो 15 multiples of 8 तो 8 का table जो है लिखना है 15 तक मतलब 15 बार तक लिखना है तो क्या बनेगा यहाँ पर एक 8 आ जाएगा दूसरा 16 आ जाएगा तीसरा 24 आ जाएगा इसे आते जाएगा कहां तक आएगा 8 15 जा तक आएगा 8 15 जा 8 15 जा कितने होते हैं 120 तक आएगा तो इनका हमें क्या निकालना है sum निकालना है तो यह एक AP बन रही है इस 15 का formula लगा देंगे हैं अपन 15 by 2 और last term बला लगाएंगे A plus L A plus L क्योंकि last term है हमारे पास तो 15 by 2 8 plus 120 15 by 2 into 8 plus 120 है जाएगा 128 इसको solve करेंगे तो 64 जाएगा और 64 का 15 में multiply करेंगे तो answer आएगा 5 for the 20 0 के यह वर 2 5 for the 30 32 या जाएगा 4 या जाएगा 6 0 6 9 तो 960 इसका answer आएगा hopefully समझ आया होगा कि इन questions को हमें किस type से करना है और भी questions की practice कर लेंगे तो हमें समझ आजाएगा हमारी practice हो जाएगी तो कि हमें जो है some or product कैसे करना है लगबक concepts तो पूरे हो हो चुके हैं सिर्फ इन questions की practice कर लीजिये तो आपके पक्का हो जाएगा इस chapter आप करें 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 झाल झाल